हेलो फ्रेंज वेलकम टो आर यूट्यूब चैनल एडवांस्ट एक्सल ट्रिक्स गाइस दिस प्रभनीत कौर और आज मैं आपके साथ एक्सल के कुछ ऐसे शॉटकर शेयर करने वाली हूँ जिनको यूज करके आप एक्सल में एक्स्पिटीज हासिल कर सकते हैं इस टेबल को हमें सेलेक्ट करना है तो हमारा पहला शॉटकट है गिसी बी सेलक्ट करेंगे गर हमारा पूरा टेबल सेलेक्ट हो जाएगा अगर हमें अपनी entire sheet को select करना है तो हम क्या करेंगे तो sheet के किसी cell को select करेंगे कहीं भी कोई भी cell select कर लीजे Ctrl प्लस A प्रेस कीजे पूरी sheet select हो जाएगी पूरी sheet को select करने का एक और easy method है आप यहाँ पे row और column के बीच में रेख सकते हैं एक button आ रहा है इस button को press करते ही हमारी पूरी sheet select हो जाएगी अब आप यहाँ पे देखिए एक class का column है इस column को हमें delete करना है और इसकी जगा एक नया column insert करना है तो हम क्या करेंगे हम सबसे पहले अपने column को select करेंगे और उसको select करने के लिए हम उसके किसी भी cell को select करेंगे और यहीं भी हमारा दूसरा shortcut आता है control plus space control के साथ हम space प्रेस करेंगे तो हमारा पूरा column select हो जाएगा इस column को अब हम delete करेंगे उसके लिए हमारे पास third shortcut है control minus हम control minus का use करेंगे और हमारा column delete हो जाएगा अब हमें नया column insert करना है तो हमारे पास fourth shortcut है control plus हमने control plus किया और नया column add हो गया नया column में हम लिखते हैं subject गाईज यही चीज़ आप row के साथ भी कर सकते हैं तो हमारा next shortcut है row के लिए shift plus space जैसे ही हम shift plus space प्रेस करेंगे हमारी row select हो जाएगी गाईज एक बात का ध्यान रखिएगा edit mode पे यह selection work नहीं करेगा क्योंकि जब आप किसी भी cell पे type कर रहे होंगे कोई काम कर रहे होंगे तो यह selection नहीं होगा यह चीज सिर्फ selection mode पे होगी चीक है अब इस shortcut को याद करने का एक बहुत easy method है आप अपने keyboard पे देखिए shift की row जैसी दिख रही है और control की column जैसी दिख रही है तो जब हमें column select करना है तो हम control के साथ space press करेंगे और जब हमें row select करनी है तो हम shift के साथ space press करेंगे गाईज अब हमारा next shortcut है control plus navigation keys तो हम अगर अगर अपने table के end वाले cell पे जाना चाहते है या sheet के end वाले cell पे जाना चाहते है तो हम उसके लिए control के साथ navigation keys का use करते है कोई भी हम navigation key उस करें अगर control के साथ right side वाली navigation key उस की तो total पे हम आगए और फिर से हम right पे press करते हैं तो हम last वाले column और row पे आगए उसी चगा पे आगए जहां से हम गए थे और वापी सबने प्रिसके तो हम यहां आगए अच्छीलिए subject वाला column blank है इसलिए यहां पे रुक या था काईज हमारा next shortcut है current time के लिए अगर हमें current time चाहिए तो हम क्या करेंगे control plus shift plus semicolon press करेंगे control plus shift plus semicolon press करते ही current time आ गया और अगर हमें current date चाहिए तो हम क्या करेंगे control के साथ semicolon press करेंगे तो हमारी current date आ जाएगी guys अब हमें next shortcut सीखना है जो कि है कि अगर हम इस sheet 2 पे हैं जैसे आप देख रहे हैं साथ में इसशी तु पर हैं हम शीट 1 पर जाना है या हम शीट 1 पर हैं तो हम क्या करेंगे अभी हमें sheet two से sheet one पर जाना पर गया on previous sheet पर जाना है से Ctrl plus page up करेंगे जो की हमारा अगला shortcut है पेजब करती ही हम house प्रीवे आगे नेक्स शीट पे जाना है तो हम control प्लस पेज़ डाउन करेंगे हम नेक्स शीट पे आ गए गाई यहां पर यह भी बात ध्यान रखनी है कि जब हम काम कर रहे होंगे work कर रहे होंगे edit कर रहे होंगे तब यह काम नहीं करेगा हमें selection mode पर ही रहना होगा अब हम अपने शीट के किसी भी सेल पर हैं और हमें cell A1 पर जाना है तो हम क्या करेंगे control plus home press करेंगे जैसे control plus home press किया हमने हम A1 cell पर आ जाएंगे यह हमारा अगला shortcut था अब हमारा next shortcut है F2 की F2 की हमें edit mode पर ले आती है और अगर किसी cell में कोई formula लगा है तो वो भी दिखाती है तो हमने F2 की press करेंगे यहां पर total में देखी हमने F2 की press किया तो आपको formula दिख गया जो formula हमने लगाया था और यह blinking cursor यह दिखा रहा है कि आप इस formula को edit भी कर सकते हैं ठीक है तो आई हो आपको यह सब मर्ज में आ गया होगा अब हम यह subject में type करते हैं computer है वाइस हमने यह computer लिखा और अब हम चाहते हैं कि यह computer नीचे वाले cell पे भी आ जाए हमें लिखना ना बढ़े तो इसके लिए हम next shortcut है मारा Ctrl D that is copy down अगर हमें उपर वाली चीज नीचे चाहिए तो हमको Ctrl C Ctrl V प्रेस करने की ज़रत नहीं है जिस cell पे हमें यह चाहिए उस cell को हमने डॉक्टर प्रेस से सेलेक्ट किया और Ctrl D प्रेस किया तो हमारा उपर वाला content नीचे आ गया देखिए हमारा सारा content नीचे आ रहा है अब हमें यह सपोज यहां पर हमने टोटल लिखा हुआ है यह टोटल हमें राइट साइट पर यही टोटल चाहिए सिफ यह टोटल यह वाला टोटल नहीं तो हम क्या करेंगे यहां पर अपना selection करेंगे cell का और ctrl r करेंगे that is our next shortcut ctrl r करने से copy right हो जाएगा जो left वाले cell पर लिखा है वो right वाले cell पर आ जाएगा देखिए total आ गया ठीक है और एक बात ध्यान रखिएगा जैसे हमने ctrl d किया तो copy down हो गया ctrl r किया तो copy right हो गया पर ctrl l करेंगे तो जो left में लिखा होगा shortcut और जो में नीचे लिखा है वो उपर काम नहीं करेंगा ctrl u काम नहीं करेंगा ctrl l काम नहीं करेंगा क्यों कि हम चोब टेबल बनाते हैं left to right बनाते हैं इसलिए की इस वर्क नहीं करेंगी हम जितना भी काम करते है और डाउन तो अप नहीं करते अप टू डाउन करते इसलिए कि इसकाम नहीं करेंगे अब हमारे पास नेक्स शॉट कर सीखना है तो हम क्या करते एक चीज बताते हैं आपको जैसे अब हमने टेबल सेलेक्ट किया इसको कॉपी किया और दूसरी बुक में ले जाके पेस्ट करा दिया तो यहां पर हमाँ पस रेफरेंस शीट रही है 21 से यह फॉर्मला आ रहा है वह किसी दूसरे ज़ोर्ब करना है किसी दूसरे कंप्यूटर को भेजना है तो उसके पास यह एल्यू स्वाम पैस बहुतों है तो यह वैल्यो pulling पेस्ट नहीं हो पाएंगी तो हमें सिर्फ इन वैल्यूस को पेस्ट कराना है यह वैल्यूस ताकि इसली दूसरे तक पहुंच जाएं तो उसके लिए में क्या करना हमारे पस एक शॉर्टकट है हम पूरा टेबल सेलेक्ट करते हैं कंट्रोल सी किया हम और हम नेक्स बूक पे गय動画 next book की sheet पे गए और यहां हमने all text vv कर दिया तो देखिए हमारा पूरा table paste हो गया है और इसी में borders लगाने हमें तो all text भी यह करेंगे तो हमारा पूरे borders लग गए हम देखिए इससे यह फायदा होगा कि हमें किसी को भी content भेजना है अपना तो इसके पास values चली जाएंगी formulas नहीं पहुचेंगे और error नहीं आएगा so guys I think so कि आप सब को यह सब कुछ समझ में आ गया होगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आएए तो please like कीजे, subscribe कीजे and share कीजे, thank you so much